Corona virus देश भर में तेजी से फैलता जा रहा है। देश में कई दिनों के Lockdown के बाद भी कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। ऐसे में कहा जा रहा है कि अगर Lockdown इस महीने के अंत में खत्म भी हो गया तो क्या कोरोना से मुक्ति मिल पाएगी या फिर कोरोना का कहर अपनी चरम सीमा से बाहर चला जाएगा। एक विशेषज्ञ ने दावा किया है कि अगर देश में Lockdown को इस महीने के अंत तक खत्म कर दिया गया तो भी कोरोना संक्रमण मामले चरम पर पहुंचने में जुलाई के मध्य तक का समय लगेगा। विशेषज्ञ ने कहा कि चरम पर पहुंचने के बावजूद देश में पिछले दो महीने के दौरान किए गए रोकथाम में मजबूत उपाय के कारण संक्रमण के मामले में मामूली बढ़ोतरी ही दिखाई देने की संभावना है। Public health foundation of India के प्रोफेसर डॉक्टर आर बाबू ने कहा कि वैश्विक स्तर के मुकाबले देश में कोविड 19 से मरने वालों का चार्ट निश्चित तौर पर फिलहाल नीचे की तरफ जा रहा है। WHO के साथ करीब छह साल तक काम कर चुके डॉक्टर बाबू कर्नाटक में पोलियो संक्रमण के ट्रांसमिशन पर काबू करने के लिए जिम्मेदार रहे। उन्होंने आगे कहा, इसका मतलब है कि वायरस स्थानांतरण पर बहुत हद तक काबू किया गया है। उन्होंने आगे कहा कि आप 30 मई को Lockdown हटाते हैं तो हम जुलाई मध्य के करीब संक्रमण की पीक पर होंगे, क्योंकि इसके लिए आपको तीन इंक्यूबेशन पीरियड से गुजरना होगा जो करीब डेढ़ महीना बैठता है। इतना समय ये जानने के लिए पर्याप्त होगा कि नियंत्रित किए जाने की स्थिति में ये बीमारी कैसे फैलती है। उन्होंने कहा कि ये कहना जल्दबाजी होगा, लेकिन अब भारत में अनियंत्रण जैसा कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि यदि आप लोगों को आज भी आज़ाद कर देते हैं तो वो वायरस फोबिया के कारण उन कामों को नहीं करेंगे जिन्हें वो करते थे। ऐसे में हमारे पास संक्रमितों की उछाल उस स्थिति के मुकाबले कम रहने की संभावना है, जो स्थिति शुरुआत में ही कुछ नहीं किए जाने से बन सकती थी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.